सो अभी जो ना मेरे सामने खड़ा है भाई फोर्ड का रेंजर, और कुछ दिन पहले ना इंडिया में भी इसको स्पोर्ट किया गया था। इसको प्लस जो है नई वाली एवरेस्ट, दोनों को ही, मतलब एंडेवर को भी और इसको भी, दोनों ही गाड़ियों को जो है स्पोर्ट किया गया था। लेकिन अब जो है ना इसकी बारी है भाई, रेंजर जो है ना इंडियन मार्केट में पहले कभी नहीं आया, लेकिन अब की बार एवरेस्ट के साथ साथ या फिर बोलो एंडेवर के साथ साथ ये ranger pickup truck भी इनका आने वाला है। तो आज जो ना अपन इसके डिटेल्ड वॉक अराउंड करते हैं और देखते हैं भाई क्या कुछ इसके अंदर आपको मिलता है। तो सबसे पहले मैं फ्रंट से स्टार्ट करना चाहूँगा। फ्रंट से ना इसका लुक जो है आप लोग देखो, देखने में ना काफ़ी बढ़िया और काफ़ी बड़ा बड़ा सा लगता है, मतलब देखने में मतलब मज़ा आ जाएगा, फील सी आती है देख के। एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स है, एलईडी डीआरएल्स यहाँ पे है, पार्किंग सेंसर्स है, फोग लैम्प्स यहाँ पे है, बढ़िया सी ग्रिल यहाँ पे दे दी है, क्रोम वगैरह का अच्छा खासा यूज़ है, फोर्ड का बड़ा सा लोगो। भाई इस चीज़ को ना बड़ी मिस करते हैं यार, मतलब इसको जब क्लोथ से ऐसे देखते हैं ना तो आंख में ना आंसू से आने को हो जाते हैं यार इंडिया से क्यों गई इतनी बढ़िया कंपनी। फिर नीचे अपने को कैमरा मिल जाता है, फिर ये रेंजर की ब्रांडिंग वगैरह और ये सब, दो दो भाई टोइंग हुक मिल जाते हैं नीचे, कोई नई बात नहीं है भाई, जिमनी में भी मिल जाते हैं। तो हर एक जितनी भी फोर बाई फोर गाड़ियाँ होती हैं सब में होते हैं, क्योंकि सिचुएशन पता नहीं कब क्या बन जाए, तो दोनों तरफ ये हुक दे देते हैं। उसके बाद व्हील्स के ऊपर यदि मैं आऊँ तो ये रैंगलर के व्हील्स यहाँ पे है और गुडियर कंपनी का है रैंगलर मॉडल, ठीक है। मोस्टली ये आपने रैंगलर में भी देखे होंगे। एंड यहाँ पे क्या है, टायर साइज जो रखा है ना वो 18 इंचेस का रखा गया है। 255 की इसकी प्रोफाइल है, सॉरी 255 सेक्शन का टायर है एंड 65 इसकी प्रोफाइल है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक आपको मिल जाएंगे। एंड ये वाला जो वेरिएंट मेरे सामने खड़ा है ना, ये भाई साहब बाई टर्बो वेरिएंट है, मतलब इसमें ना अराउंड अराउंड ये समझ लो कि टू हंड्रेड टेन पी एस की जो है आपको पावर मिलती है और 500 एन एम का टॉर्क इसमें मिलता है। तो ये जो इंजन है ना इसमें कई है, मतलब इसमें अलग इंजन है, इसमें अलग है, स्पोर्ट में अलग है, चार चार इंजन आते हैं यार, मतलब एक दो इंजन भी नहीं है कि बंदा एक इंजन की चीज़ें याद कर ले भाई, चार चार इंजन है, क्या क्या याद रखेंगे। बट बढ़िया है भाई, देखने में ना मतलब बड़ा ही शानदार लग रहा है इंजन, इंजन का मतलब गाड़ी। उसके बाद साइड में ओ आर वी एम पे आऊँ तो ओ आर वी एम में जो है आपको 360 कैमरा यहाँ पे देखने को मिलेगा, या रिक्वेस्टिंग सेंसर इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। नीचे जो है फुट स्टेपर, इस पर भाई आप चढ़ के आराम लाइक जो है चढ़ सकते हो, गाड़ी के अंदर एंटर कर सकते हो। उसके बाद पीछे की तरफ भी डिस्क ब्रेक वगैरह और ये सारी चीज़ें, बढ़िया सा ये लाइक कैरियर या फिर बोलो ट्रॉली इन्होंने दी है पीछे की साइड में। यहाँ पे जो है रेंजर की ब्रांडिंग वगैरह है, फोर्ड का लोगो है, वाइल्ड ट्रैक की यहाँ पे बैजिंग है। उसके बाद यहाँ से आप इसको ऐसे ओपन कर सकते हो, कोई हाइड्रोलिक्स वगैरह नहीं है, सिर्फ ये बेल्ट टाइप है जिससे कि रुकता है। तो सामान वगैरह तो भाई इसमें आराम से आ जाएगा काफ़ी सारा। इंडिया में भी ना आजकल हाईलैक्स का बड़ा दबदबा चल रहा है ना, उस चक्कर में फोर्ड इसको लेके आ रहा है कि चलो भैया हम भी दिखाते हैं अपनी एक बार जान। उसके बाद चार पार्किंग सेंसर है एंड पीछे जो है ये एलईडी टेल लैंप्स आपको मिल जाते हैं। कुछ लोग सोचेंगे यार ये अब कैसे मतलब आ सकती है दोबारा, क्योंकि ये तो भाई ऑलरेडी बंद, फोर्ड तो जा चुकी है, अब दोबारा थोड़ी है भाई, ये कोलेबोरेशन करके आ सकते हैं। कोई भी कंपनी चली जाने के बाद वो कोलेबोरेशन करके दूसरी कंपनी के साथ अपने प्रोडक्ट्स लॉन्च कर सकती है। तो वही सेम सीन अब होने वाला है। यहाँ पे फोर बाई फोर की बैजिंग, क्योंकि ये भाई फोर बाई फोर कंप्लीट, इधर जो है फोर बाई टू है एंड ये जो है फोर बाई फोर है। अभी मैं पीछे बैठ के देखता हूँ कि कैसा क्या कंफर्ट वगैरह है यहाँ पे। तो भाई सबसे पहले तो यहाँ पे आप डोर वगैरह देख लो, कुछ इस तरीके का डोर है एंड गाड़ी के अंदर बैठना काफ़ी ईजी है, नॉट ए टफ टास्क। यहाँ पे जो आपको अच्छा सा लेग रूम, यहाँ पे जो है आपको एसी वेंट्स, नीचे एक 230 वोल्ट का सॉकेट एंड यहाँ पे आपको यूएसबी प्लस जो है टाइप सी पोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद सीट में ना ये देखो काफ़ी बढ़िया मटेरियल यूज़ कर रखा है। यहाँ पे ये किसी ने निकाला नहीं क्या यार अभी तक <laughs> ये निकल ही नहीं रहा इसका। ये देखो कितना टाइट निकला है, शिट। तो ये यहाँ पे आर्म रेस्ट दिया हुआ है, ये देखो बहुत टाइट है <laughs> फिर हाथ बिछ गया मेरा इसके अंदर भी, दोबारा से उतना ही टाइट हो गया है। तो क्वालिटी कुछ ज़्यादा ही सॉलिड दे रखी है। उसके बाद यहाँ लाइट है, ये लाइट तो चलो वैसे लगा रखी है, तो यहाँ पे आपको ये लाइट मिल जाएगी। अभी चलते हैं आगे की तरफ और देखते हैं भाई आगे क्या क्या चीज़ें अपने को ऑफर की जा रही है गाड़ी में। तो चलो जी, गाड़ी के अंदर मैं यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ और यहाँ पे आप लोग देखो लॉक अनलॉक का बटन है, यहाँ चारों पावर विंडो है और आर की कंट्रोल यहाँ पे है। बाकी स्टिचिंग वगैरह देखो नियॉन कलर में काफ़ी बढ़िया लग रही है। ओवरऑल जाए कुछ ऐसा है इसका फ्रंट डोर। वैसे ये जो टॉप एंड मॉडल है, इससे ऊपर अभी वी सिक्स टर्बो आया है, वरना अभी तक का टॉप एंड मॉडल यही था। अब जो है ना यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टमेंट यहाँ पे आपको मिल जाएगी, electronic adjustment, backrest, height, lumbar support, ये सारी चीज़ें। अभी गाड़ी में चढ़ जाऊँ उससे पहले मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप का आपको बटन मिल जाएगा और यहाँ पे जो है ना हेडलैम्प वगैरह के बटन दिए गए हैं, यहाँ से आप वॉल्यूम वगैरह कम ज़्यादा कर सकते हो, लाइट्स वगैरह ऑन ऑफ कर सकते हो, ये सारी चीज़ें। और यहाँ थोड़ा सा स्पेस आपको मिल जाएगा ग्लास वगैरह टांगने के लिए। उसके बाद इसको करते हैं बंद। एंड भाई ये देखो इसका स्टीयरिंग जो है ना ये पूरा लेदर रैप्ड है और यहाँ पे सारे कंट्रोल्स इसके एडास वगैरह के, क्रूज वगैरह के। यहाँ पे जितने भी कंट्रोल है ना ये सब मल्टीमीडिया कंट्रोल है। यहाँ पे हॉर्न आपका और ये अपना मीटर है। मीटर के अंदर आप लोग देखो यहाँ पे स्पीडोमीटर वगैरह दिखाता है और यहाँ पे सीट बेल्ट वगैरह की वार्निंग दिखा रहा है। चलो ओके जी, ओके जी, ओके जी। अब आ गई सारी चीज़ें। तो ये दिखाऊँ इसके अंदर लाइक ओडोमीटर वगैरह, यहाँ पे ट्रिप टू आ गई है, फ्यूल इकोनॉमी यहाँ पे दिखा रहा है। ओ भाई साहब सौ किलोमीटर चलने के लिए साठ लीटर तेल खाएगी, मतलब यार ये तो <laughs> कुछ भी माइलेज नहीं दे रही भाई ये। सौ किलोमीटर मतलब साठ लीटर पेट्रोल लगाओगे ना तब जाके ये सौ किलोमीटर चलेगा, पाँच छः की माइलेज ही है इसकी। उसके बाद सीट बेल्ट, यहाँ पे भाई ऑडियो और ये अगेन ट्रिप। उसके अलावा भी कुछ डिटेल्स आप देखना चाहो तो यहाँ my view, trip, fuel, off road, towing, कई सारे फीचर्स दे रखे हैं। मैं ऑफ रोड में जाके देखता हूँ एक बार क्या कुछ चीज़ें हैं। एक second, off road, off road status, ये देखो यहाँ से आप सारी चीज़ें देख सकते हो, डिफरेंशियल वगैरह ये सारी चीज़ें। पीछे अपना स्पीडोमीटर आ गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर देखने को मिलती है। उसके बाद भाई ये बड़ी सी स्क्रीन आपको मिल जाएगी, इसके अंदर एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो सब कुछ मिल जाएगा। नीचे एसी के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं, ये देख सकते हो। एंड यहाँ मैनुअल एसी कंट्रोल्स है, वहाँ डिजिटल है। उसके बाद जो इंटीरियर है ना गाड़ी का काफ़ी बढ़िया है, नो डाउट काफ़ी अच्छे इंटीरियर्स कंपनी ने यहाँ पे बनाए हैं। एंड यहाँ जो है ना ये लाइट्स दी गई है इसके अंदर।
और ओवरऑल बढ़िया है। ये वाइल्ड ट्रैक करके जो है ना कोई वेरिएंट है जिसमें कि आपको कुछ इस तरीके की पूरी फिनिशिंग मिल रही है। बट ठीक है, सारी चीज़ें अच्छी है इसके अंदर। यहाँ पे अपने को गियर लीवर मिल जाता है, ये फोर बाई फोर का लीवर आपको मिल जाएगा। Two high, four high, four low, ये पूरा जो है कुछ इस तरीके से काम करता है, ठीक है। ये दो का फोल्डर यहाँ पे है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक है। यहाँ ये क्या चीज़ है, एक सेकेंड, ओके। जब मैं प्रेस कर रहा हूँ ना तो यहाँ पे क्या है अपना पूरा कैमरा वगैरह खुल जा रहा है, ये देखो, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे अपने को व्हीकल ट्रांसपोर्ट मोड एक्टिव, ये अच्छा है, कोई मोड वगैरह लगा रखा है इन्होंने, ये पार्किंग वगैरह के लिए। और यहाँ पे अगेन एक बटन दिया गया है, लेकिन ये बटन जब मैं दबा रहा हूँ तो भाई ये सिर्फ कैमरा ही खुल रहा है इसका, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। बाकी यार इसके अंदर यहाँ थोड़ा स्पेस आपको मिल जाएगा, सीट्स वगैरह बढ़िया है, ग्लो बॉक्स वगैरह आप लोग देख ही सकते हो। ये सारी चीज़ें मैं ज़्यादा बहुत सारी चीज़ें दिखाऊंगा ना आपको तो आप यार बोर हो जाओ, कहोगे यार कि यार अभी तक आई है नहीं, तुम एक एक चीज़ दिखा रहे हो। तो सिर्फ वो चीज़ देखो जो भाई मेन मेन इसके अंदर है। ज़्यादा चीज़ दिखाऊंगा फालतू में पता चले कल को आई नहीं, मेरा भी टाइम वेस्ट हो रहा है, आप देखोगे आपका भी टाइम वेस्ट होएगा कल को, तो यार वो चीज़ मैं चाहता नहीं हूँ। बाकी यहाँ पैसेंजर जो एयर बैग वगैरह है ना उनकी यहाँ पे वार्निंग वगैरह दे रखी है। तो यही है रेंजर, मतलब भाई ये जो है ना इसका इंजन है मेन, तो जो तीन हज़ार सीसी का इसके अंदर इंजन मिलता है ना मेन, तो उसका खौफ है, क्योंकि वो जो है ना बड़ा ही पावरफुल है। 210 पीएस की पावर देता है, 500 एनएम का टॉर्क देता है। लेकिन जब वी सिक्स टर्बो पे आप जाओगे तो 400 पीएस की पावर और 600 एनएम का टॉर्क, मतलब भाई मज़ा ही आ जाएगा। तो वो है असली चीज़। तो चलिए यार ये था फोर्ड रेंजर एंड ये जो इसका बाय टर्बो वेरिएंट था जिसमें कि आपको अराउंड तीन लीटर का इंजन मिलता है और 210 bhp की पावर, उसी के साथ में आपको पाँच सौ एनएम का टॉर्क मिल जाता है। तो ये जो है ना डायरेक्ट टक्कर देने वाला है हाइलक्स, क्योंकि उसमें भी ऑलमोस्ट स्पेक्स जो है ना इसी के आसपास मिलते हैं। तो आप लोग मेरे को बताओ कि भाई 40 लाख में आप इसको खरीदोगे या फिर 36 से 37 लाख में उसको खरीदोगे। वैसे ये 40 लाख में नहीं आएगा, ये अराउंड अराउंड 35 लाख के आसपास आ जाएगा। तो भाई ये चीज़ बहुत शानदार है, फोर बाई फोर वैसे सब कुछ इसके अंदर आपको मिल ही जाएगा। तो अब मेरे को बताओ कि भाई आप कौन सा लेना पसंद करोगे, हाइलक्स या फिर जो है भाई Ford Ranger? Comment down fast. तो चलिए यार ये था कुछ आज की वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all guys.